नमस्कार साथियों, welcome to Rpsc exams YouTube channel. प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में अपने डिस्कस करेंगे रीट सामाजिक अध्ययन की अध्ययन सामग्री के बारे में और REET SST वाले बच्चे कहाँ से पढ़ें, किस प्रकार से पढ़ें ताकि कम समय में, है ना, कम समय में 60 में से 50 से अधिक अंक वो प्राप्त कर सकें। और ये वीडियो पूरा देख लीजिएगा आप लोग अंत तक, निश्चित तौर पे आपको विश्वास हो जाएगा अपने ऊपर कि हाँ, मैं 60 में से 50 से ऊपर अंक लेके आ सकता हूँ। साथियों, निश्चित तौर पर एसएसटी में कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, बिल्कुल नए सिलेबस के ऊपर आधारित ये वीडियो है। नए सिलेबस में जो आपका मैटर जोड़ा गया है एनसीईआरटी का, है ना, जो यूनिट्स आपकी दी गई हैं उस हिसाब से आपको पूरा मैटर मिलेगा। कैसे पीडीएफ मिलेंगी, कैसे आपको पाठ्यक्रम कवर करना है, टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज आप कैसे प्राप्त कर सकते हो, निःशुल्क नोट्स आप कैसे प्राप्त कर सकते हो, है ना, सारी की सारी बातें इस वीडियो में साथियों हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। और अध्ययन सामग्री जो आपको प्रोवाइड करवाएंगे वो आप सब लोग जानते हैं। श्री सुशील कुमार जी व्याख्याता हैं जो अभी वर्तमान में और सेकंड ग्रेड टीचर में वो सिलेक्ट हो चुके हैं। इसके अलावा दो बार थर्ड ग्रेड में सिलेक्ट हुए हैं 2011 और 13 में, और वन रक्षक भी वो सिलेक्ट हो चुके हैं, है ना। वर्तमान में व्याख्याता के पद पर जोधपुर में कार्यरत हैं, इतिहास विषय से व्याख्याता हैं। और साथियों, ये यूट्यूब पे नहीं पढ़ाते हैं। दूसरी बात कि बहुत ही लिमिटेड बच्चों तक इनकी पहुंच है, लेकिन जो बच्चा एक बार इनसे जुड़ गया वो इनसे कभी अलग नहीं होगा, ये निश्चित तौर पे मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि इतना शानदार कलेक्शन, इतना शानदार मटेरियल कोई भी आपको प्रोवाइड नहीं करवाएगा एसएसटी में। क्योंकि देखिए, एसएसटी एक ऐसा विषय है जिसमें ढेर सारी बुक्स अवेलेबल हैं। 400 पेज में पूरी एसएसटी, जिसमें हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी सब कुछ आ सकता है, है ना। और ऐसी भी बुक्स हैं जिनमें 400 पेजेज में केवल हिस्ट्री हिस्ट्री है, तो हम क्या पढ़ें, कहाँ से पढ़ें, बड़ी समस्या रहती है। तो उन सभी समस्याओं का समाधान आपको दिया जाएगा। बहुत ही एक प्रकार से ये मान लीजिए कि शानदार आपको बिल्कुल शॉर्ट में नोट्स आपको मिलेंगे, यूनिक कलेक्शन मिलेगा, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेंगे, जिनको करने के बाद आप निश्चित तौर पे एसएसटी में, रीट में एसएसटी में 50 से अधिक अंक लेके आ सकते हो। ये मेरी गारंटी है साथियों। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एप्लीकेशन का, डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ जाके आप प्रोसेस को अप्लाई कर सकते हैं। क्या प्रोसेस रहेगी सारी बातें करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो पूरा देख लीजिएगा। चलिए, ये जो नोट्स रहेंगे ये आपके एनसीईआरटी पुस्तकों पर आधारित रहेंगे, ठीक है, क्योंकि नया सिलेबस आया है जो कि एनसीईआरटी बुक्स पर आधारित है, तो पूरे जो नोट्स हैं, है ना, वो एनसीईआरटी बुक्स पर आधारित साथियों आपके रहेंगे, ठीक है। चलिए, पीडीएफ आपको नोट्स की मिलेगी, कैसे मिलेगी, क्या मिलेगी, डिस्कस करेंगे। देखिए, सुशील जी के बारे में मैंने आपको बता दिया, ये वर्तमान में व्याख्याता के पद पर हैं और वैसे अभी प्रिंसिपल हैं, पीईओ हैं, प्रधानाचार्य हैं, कार्यवाहक हैं, वैसे स्कूल व्याख्या के व्याख्याता के पद पर हैं। द्वितीय श्रेणी अध्यापक के 2018 में चुने गए आरपीएससी से, तृतीय श्रेणी अध्यापक के 2015 और 12 इन्होंने क्लियर किया था। इसके अलावा सब इंस्पेक्टर, है ना, सब इंस्पेक्टर की भर्ती एसएससी के माध्यम से इन्होंने क्लियर की थी। इसके अलावा राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2012 में क्लियर किया, वन रक्षक 2011 में इन्होंने क्लियर किया था। ठीक है साथियों, तो एक प्रकार से बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हर एक चीज़ का है। एसएसटी में अगर सबसे बेहतरीन मैटर कोई राजस्थान में दे रहा है तो निश्चित श्री सुशील कुमार जी दे रहे हैं। आप एक बार इनका मैटर पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। रीट 2021 में पूछे गए कुछ प्रश्नों का विवरण भी इन्होंने आपके लिए तैयार किया है और इसी क्रम में एक प्रकार से है ना, एनसीईआरटी की बुक्स को आधार मान के इस बार मैटर तैयार किया गया है कक्षा छः से लेकर बारह तक की पुस्तकों से। कक्षा छः की पुस्तक से जो 26 सितंबर 2021 को पेपर हुआ उससे सात प्रश्न आए और 16 अक्टूबर वाले में 10 प्रश्न आए। इसी प्रकार से सभी बुक्स के बारे में बताया है, ठीक है। और राजस्थान से संबंधित प्रश्न पूछे गए 26 सितंबर वाले पेपर में 23 और फिर 16 अक्टूबर वाले में 14। तो देखिए साथियों, बहुत गजब तरीके से हर एक चीज़ का अध्ययन किया इन्होंने और उसके बाद में आपके लिए मैटर कलेक्ट किया है। काफ़ी मेहनत लगती है, आपको मैं बता नहीं सकता। नोट्स बनाने में जितनी मेहनत लगती है ना, मतलब इस दुनिया का सबसे कठिन कार्य है ये, और उसको भी इतनी शिद्दत से करना वाकई में काबिल तारीफ है ये चीज़, ठीक है। तो ज़रूर से ज़रूर आप जुड़े इनसे। इसके अलावा रीट 2021 में इनका परिणाम क्या रहा, यानी कि जो नोट्स इन्होंने बनाए इनसे क्या एक प्रकार से आउटकम निकला, है ना, कितने प्रश्न एग्जाम में आए, क्या नहीं आए, सब बातें यहाँ आपको मिलेंगी। जैसे रीट परीक्षा 2021 में एसएसटी के सभी प्रश्न माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की पुस्तकों से पूछे गए थे और इन्हीं से इन्होंने नोट्स बनाए थे। इस बार सिलेबस चेंज हुआ है, एनसीईआरटी की पुस्तकें अपने चल रही हैं और उन्हीं से आपका प्रश्न पत्र बनेगा और उन्हीं से इन्होंने REET SST के नोट्स साथियों इस बार बनाए हैं। तो ये पिछले बार बार वाले जो नोट्स थे इनके, उनकी बात है। इस बार इन्होंने नोट्स को अपडेट किया क्योंकि कोर्स भी आपका अपडेट हो गया है, ठीक है। इन्होंने बताया है कि मेरे द्वारा बनाए गए नोट्स राजस्थान में सर्वाधिक प्रश्न देने वाले नोट्स रहे, निश्चित ही रहे। तिरपन में से उनचास प्रश्न जीके के इनके नोट्स में से साथियों आए थे। इसका कारण मैंने कक्षा छः से बारह तक की पुस्तकों के नोट्स को बेहतरीन तरीके से प्रस्तुत किया था। वाकई में बेहतरीन तरीके से प्रस्तुत किया था साथियों, ठीक है, वाकई में। मतलब जिन बच्चों ने इनके नोट्स लिए थे वो आज भी इनसे जुड़े हुए हैं और रोज़ाना मैसेज यही करते हैं कि सर आप थर्ड ग्रेड के लिए, सेकंड ग्रेड के लिए, फर्स्ट ग्रेड के लिए हमें नोट्स प्रोवाइड करवाओ, नोट्स प्रोवाइड करवाओ। अब एक आदमी कितना काम करे, लेकिन रीट के लिए कर रहे हैं, आपके लिए बहुत अच्छी बात है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हो इनको।
बोर्ड की पुस्तकों के अलावा अनावश्यक अध्ययन सामग्री को नोट्स में शामिल नहीं किया गया था और इस बार भी नहीं किया गया है, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। एसएसटी में सर्वाधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थी भी इनसे जुड़े थे, जो कि शायद बीकानेर के हैं, कोई स्वामी जी हैं, स्वामी स्वामी है, और उनके सबसे अधिक एक प्रकार से अंक आए थे एसएसटी में साठ में से अट्ठावन, और वो भी इनसे जुड़े हुए थे। तो बहुत अच्छी बात है, देखिए बहुत मेहनत लगती है और बच्चे जब अप्रिशिएट करते हैं, जब आपसे पढ़ के कोई बच्चा अच्छे अंक लेके आता है फिर वो आपको बताता है तो वाकई में खुशी होती है, और उसी चीज़ को ये कंटिन्यू कर रहे हैं भाई आप लोगों की खुशी के लिए। और एक प्रकार से मेहनत तो देखिए बहुत लगती है, लेकिन जब बच्चे मोटिवेट करते हैं तब निश्चित तौर पे बहुत अच्छा कार्य किया जाता है और इन्होंने बहुत बेहतरीन कार्य किया है। इसके अलावा रीट परीक्षा 2022 में एसएसटी के लगभग सभी प्रश्न एक बार फिर से बोर्ड की पुस्तकों से पूछे जाएंगे, एनसीईआरटी पर आधारित जो कि रहेगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न पूछे जाएंगे यहाँ से। रीट परीक्षा 2022 में एक बार फिर से मेरे सर्वाधिक प्रश्न वाले एक प्रकार से देने वाले प्रश्न होंगे नोट्स। इस चीज़ की मैं साथियों गारंटी देता हूँ, आपको गारंटी देता हूँ कि रीट साइंस में मैंने जो आपको पढ़ाया उसमें से बाहर नहीं जाएगा, है ना। एक आधा प्रश्न आ जाता कोई बड़ी बात नहीं होती। और REET SST में सुशील जी के जो नोट्स रहेंगे उसमें से बाहर नहीं जाएगा, यकीन मान लीजिए। जो यकीन मान लेगा और पढ़ लेगा उसके तो अंक आएंगे ज़बरदस्त, और यकीन नहीं मानेगा, है ना, तो वो फिर हम कुछ नहीं कर सकते। आप कहीं से और से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आपके बहुत अच्छे अंक आ सकते हैं अगर आप पढ़ोगे तो। लेकिन हमारे नोट्स से पढ़ोगे तो डेफिनेटली आपके अच्छे अंक आएंगे, ये हमारी गारंटी है साथियों, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। एसएसटी रीट 2022 के लिए एनसीईआरटी में कौन से अध्याय पढ़ें, है ना, कक्षा व अध्याय सहित देखें। इसके लिए देखिए आप एप्लीकेशन को, इनके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और मैं टेलीग्राम, हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जुड़े हुए भी होंगे। उस टेलीग्राम ग्रुप में भी एक दो यूनिट की मैं पीडीएफ डाल दूंगा, ठीक है। और कौन से पार्ट, कौन सी किताब से कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, कौन सी यूनिट में कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, ये सारी बातें भी इनकी पीडीएफ भी साथियों डाल दी जाएगी। और बहुत बेहतरीन तरीके से हर एक चीज़ को तैयार किया गया, आप देख पाएंगे उसमें। इतिहास की तीन यूनिट के लिए सामाजिक अध्ययन के लिए उपयोगी रहेंगी, सबसे अलग और सबसे बेहतर मैटर जो वो साथियों इसमें दिया जाएगा। इसके अलावा एनसीईआरटी में कौन से अध्याय आपको पढ़ने हैं, कक्षा व अध्याय सहित बिल्कुल आपको मिलेगा ये पीडीएफ में, ठीक है। पॉलिटी की दो यूनिट के लिए एक प्रकार से आपको पीडीएफ मिलेगी फ्री में, बिल्कुल। सामाजिक अध्ययन के लिए जो कि उपयोगी रहेगी और वाकई में सबसे बेहतर और सबसे अलग ये चीज़ रहेगी साथियों, आप देख लीजिएगा, ठीक है।
और यूनिट वन के यूनिक नोट्स जो कि पूरे नोट्स आपके रहेंगे एक प्रकार से, है ना, बिल्कुल फ्री में आप उनको देखिए, पढ़िए, टेस्ट दीजिए, ठीक है। डेमो टेस्ट भी आप लोगों के लिए अवेलेबल है। अब देखिए यूनिट नंबर एक, इकाई नंबर एक किस प्रकार से सारे नोट्स इन्होंने इसी प्रकार से तैयार किए साथियों, है ना। तो देखिएगा इकाई एक में भारतीय सभ्यता, संस्कृति एवं समाज पर आधारित है। इन्होंने किस प्रकार से तैयार किया इस यूनिट को, कक्षा छः से लेके बारह तक की पुस्तकों का मैटर उठाया है, है ना। सिंधु सभ्यता के लिए उन्होंने कक्षा छः, है ना, हमारे अतीत भाग एक, ये किताब का नाम है, पाठ का नाम है पाठ नंबर तीन आरंभिक नगर, ठीक है। और यहाँ इन्होंने बोला कि संपूर्ण अध्याय आपको ये पढ़ना पड़ेगा, नहीं पढ़ना है तो इनके नोट्स ले लीजिए, मोस्ट मोस्ट चीज़ें आपको मिल जाएंगी और उनसे बाहर डेफिनेटली नहीं जाएगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट नहीं जाएगा। कक्षा बारह की पुस्तक में जिसका नाम है इतिहास भाग एक, वो आपको पढ़नी है। और पाठ नंबर एक ईंटें मन के और अस्थियाँ, है ना, संपूर्ण पाठ आपके सिंधु सभ्यता में आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा कक्षा छः, है ना, उसमें चार, पाँच और छः का पाठ टॉपिक से संबंधित चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी। कक्षा बारह में आपको तीसरे पाठ में वर्ण व्यवस्था इसमें सिर्फ पढ़नी है आपको, इसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ना। यानी कि बिल्कुल सटीक, बिल्कुल टू द पॉइंट, कुछ भी अलग नहीं उससे, ठीक है। इसके अलावा बाकी भी कक्षा छः और बारह में आपको क्या पढ़ना है, जैन और बौद्ध धर्म से संबंधित, महाजनपद काल से संबंधित कक्षा छः और बारह में आपको क्या पढ़ना है, हर एक चीज़ को बहुत अच्छे से। अब देखिए व्यापारी, राजा और तीर्थ यात्री, इससे संबंधित आपको उपनिषद और आश्रम ही पढ़ने, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो इतना सटीक तरीके से बताया गया है और नोट्स को भी इतने सटीक तरीके से ही तैयार किया गया है। इसी प्रकार से आपको यूनिट नंबर दो, यूनिट नंबर तीन और बाकी भी जो आपकी नई जो एक प्रकार से और यूनिट्स जो जुड़ी हैं कक्षा एक प्रकार से छः से लेकर बारह तक की पुस्तकों पर आधारित रहेंगी, है ना। दस की दस यूनिट, यूनिट नंबर ग्यारह और बारह आपके टीचिंग मेथड से संबंधित होती हैं, उनकी बात देखिए मैं यहाँ नहीं करूँगा। दस यूनिट जो आपके एसएसटी पे आधारित हैं वो आपको यहाँ मिलेंगी, जिसमें आपको एनसीईआरटी के आधारित नोट्स मिलेंगे साथियों। एनसीईआरटी पर आधारित नोट्स रहेंगे निश्चित तौर पे सारे के सारे नोट्स, ठीक है, एनसीईआरटी बेस रहेंगे। इसके अलावा टेस्ट सीरीज आपको टॉपिक वाइज देखने को मिलेगी, नोट्स पढ़िए और फिर टेस्ट दे के आप देख सकते हैं। प्रत्येक टेस्ट के प्रत्येक प्रश्न का एक प्रकार से विस्तृत व्याख्यान जो साथियों नीचे दिया जाएगा आपको, जिसकी वजह से आपको एनसीईआरटी की बुक भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, वहीं से आपका वो मैटर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इस कोर्स को, इस कोर्स की एसएसटी के कोर्स की विशेषता क्या है, तो देखिए इस कोर्स को रीट के नए पाठ्यक्रम 2022 यानी कि जो एनसीईआरटी की जो बुक्स हैं उनके अनु, अनुसार तैयार किया गया है। नए पाठ्यक्रम के अनुसार इस कोर्स को एनसीईआरटी बुक से तैयार किया गया है। दूसरी बात, इस कोर्स को एनसीईआरटी की पुस्तकों से तैयार किया गया है जो कि वर्तमान में चल रही हैं। राजस्थान में नए रीट के पाठ्यक्रम के अनुसार unit wise notes plus topic wise test देने वाला पहला कोर्स रहेगा। बिल्कुल टॉपिक वाइज। और टॉपिक वाइज का मतलब ये है कि जो टॉपिक में है उसी से संबंधित प्रश्न रहेंगे, उससे बाहर नहीं जाएँगे। आपको इतना सटीक मैटर मिलेगा कि आप अचंभित होंगे कि क्या इस प्रकार से भी पढ़ा जा सकता है, है ना। जो इंसान इतनी एक प्रकार से वैकेंसीज क्लियर कर चुका है, है ना, और इतनी बार सेलेक्ट हो चुका है, तो उन उनको एक प्रकार से हर एक चीज़ का नॉलेज है कि कहाँ से कितना पढ़ना है, और तभी इतनी बार सिलेक्शन कोई ले सकता है। अदरवाइज़ तो आपको पता है कि एक बार सिलेक्शन लेने में कितनी समस्या आती है। तो टू द पॉइंट पढ़ना आपको आना चाहिए और आप खुद भी इस चीज़ से सीखोगे, इनके नोट्स से आप यही सीखोगे, क्योंकि मैं खुद सीखता हूँ इनसे, इनके नोट्स से आप ये सीखोगे कि पढ़ना क्या होता है, टू द पॉइंट कैसे पढ़ा जाए, जो टॉपिक दिया उसको कैसे पढ़ा जाए, कौन सी चीज़ महत्वपूर्ण है, हर एक चीज़ को इतने बेहतरीन और बेजोड़ तरीके से प्रस्तुत किया है कि आप एक प्रकार से नोट्स लेके आप ये मानेंगे कि आपने अपनी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन कार्य कर लिया इनके नोट्स को लेकर के। और बहुत गजब तरीके से सब कुछ लिखा गया है, है ना, समझाया गया है। पढ़ेंगे, टेस्ट देंगे तो निश्चित ही आपकी सफलता आपको मिलेगी। ये जो मैटर रहेगा ये पूर्णतः रीट के पाठ्यक्रम को समर्पित और कक्षा छः से लेकर बारह तक की पुस्तकें जो वर्तमान में अपने राजस्थान बोर्ड में चल रही हैं, जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं, उनके ऊपर आधारित रहेगा। इस कोर्स में एसएसटी की 10 यूनिट के नोट्स आपको यूनिट वाइज पीडीएफ के रूप में मिलेंगे, जिनके लिए आप प्रिंट भी साथियों निकाल सकते हैं, इनका प्रिंट आउट निकलवा के आप पढ़ सकते हैं। टेस्ट सीरीज में प्रश्नों की विस्तृत व्याख्या दी गई है। एनसीईआरटी की पुस्तकों पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हर एक प्रश्न को बहुत ही ज़्यादा विस्तृत तरीके से बताया गया है, जिससे उससे जुड़े सभी तथ्य आपके क्लियर होंगे और एनसीईआरटी की बुक्स को भी आपको देखने की आवश्यकता नहीं होगी। नोट्स में गलती की संभावना न के बराबर है, 99% शुद्ध आपके नोट्स हैं। बाकी देखिए पॉइंट वन परसेंट या वन परसेंट तो गलती छोटी मोटी रह ही जाती है, आप सभी को पता है, वो तो कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी विशेष ध्यान यही है कि कोई गलती नहीं है साथियों उसमें, ठीक है। इस कोर्स को ज्वाइन करने वाले प्रथम 500 अभ्यर्थियों के लिए विशेष ऑफर भी रहेगा। कोर्स के प्राइस बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है, मैं आपको यहाँ बताने वाला नहीं हूँ साथियों। आप एप्लीकेशन पे विजिट करिए, आप खुद देखिए, और एप्लीकेशन पर विजिट करने से पहले आप हमारे एक प्रकार से टेलीग्राम पे जा कर के इनका जो यूनिक टेस्ट सीरीज़ है, उनका निःशुल्क डेमो भी अवेलेबल है, तीन चार टेस्ट उसमें अवेलेबल हैं, वो आप दे के ज़रूर देखें। नोट्स भी साथियों तीन यूनिट के आपके, पहले यूनिट के तो पूरे नोट्स फ्री हैं, दूसरी तीसरी में भी काफ़ी टॉपिक्स के नोट्स आपको फ्री में दिए गए हैं, उनको पढ़िए, उनको वो अगर आपको पसंद आए तभी आप इनके नोट्स लीजिएगा, अदरवाइज एक परसेंट भी आवश्यकता नहीं है इनके नोट्स लेने की, मैं यही कहूँगा एक परसेंट आवश्यकता नहीं है अगर आपको लगे कि आपका समय ख़राब होगा तो, ठीक है। बाकी आपको नोट्स बेहतर लगे तो आप जुड़ सकते हैं और मैं ये कहूँगा कि आप जुड़ेंगे तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा। एप्लीकेशन का नाम वैसे तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, लेकिन एप्लीकेशन का जो नाम है वो है राजस्थान एग्जाम्स ऐप, ठीक है, को प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करें। इसके बाद इस प्रकार का आइकन है साथियों आपके एप्लीकेशन का। इसके बाद क्रिएट न्यू अकाउंट पर आप क्लिक कर सकते हैं, जो कि निःशुल्क है, बिल्कुल कोई पैसा नहीं लगता उसमें। आप अपना नाम, ईमेल आईडी एंटर करें और पासवर्ड बनाएं, ठीक है। आपको अपनी ईमेल आईडी के पासवर्ड नहीं डालने। आपकी जो ईमेल आईडी खुद बच्चे क्या करते हैं, ख़ास तौर पे एक प्रकार से बच्चों को ये नहीं पता होता कि पासवर्ड कौन से डालने। पासवर्ड माँगता है और मांगते ही अपन क्या करते हैं, जो हमारी ईमेल आईडी के पासवर्ड हैं वही डाल देते हैं। नहीं, आपको नया पासवर्ड क्रिएट करना है, नया पासवर्ड क्रिएट करना होता है, है ना। ईमेल आईडी वही काम में ले सकते हो आप, यहाँ नया पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। पासवर्ड कैसे बनाएं, आपको एक तो स्मॉल लेटर डालना पड़ेगा, उसके बाद में आप सॉरी एक तो आपको कैपिटल लेटर डालना पड़ेगा, बाकी आप स्मॉल डाल सकते हैं। उसके बाद में एक आप स्पेशल करेक्टर चाहे एट द रेट डाल दो, चाहे आप हैश डाल दो, है ना। उसके बाद कुछ अंकों में चीज़ें भी होनी चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पासवर्ड बना सकते हैं। इसके अलावा इस कोर्स से संबंधित कोई भी समस्या आए, कोई भी जानकारी आपको प्राप्त करनी है, कुछ भी बात हो, एप्लीकेशन में लॉगिन करने में दिक्कत आए, एप्लीकेशन में कोर्स ढूँढने में दिक्कत आए, कुछ भी समस्या आए, प्रत्येक समस्या का समाधान आप इस मोबाइल नंबर और इस व्हाट्सएप नंबर पर प्राप्त कर सकते हैं। ये सुशील जी का पर्सनल मोबाइल नंबर है जिसके ऊपर आप संपर्क इनसे कर सकते हैं और हर एक चीज़ की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और समस्या का समाधान कर सकते हैं। तो प्यारे साथियों, ये था REET SST के लिए बेहतरीन मैटर के लिए एक वीडियो। उम्मीद करूंगा आपको निश्चित ही सारा का सारा इनका मैटर पसंद आएगा और डेफिनेटली आप लोग एक बार विजिट ज़रूर करें एप्लीकेशन पर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक डाल दिया है साथियों, और टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक डाल दिया जहाँ पे आप पीडीएफ वगैरह यूनिट नंबर एक के आपको नोट्स भी मिल जाएंगे, है ना, कहाँ से क्या पढ़ना है ये भी मिल जाएगा। वो सारी चीज़ें देखने के बाद आप लोग इनके एप्लीकेशन को विजिट करें और फिर आप डिसाइड करें कि आपको मैटर लेना है या नहीं लेना है। ठीक है साथियों, चलिए मिलेंगे हम अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।